के साथ अश्रुपुन नेत्र के साथ आज पूरा देश इन वीर जवानों को सलाम कर रहा है हमारे देश के वीर हैं ये जिने आज हम सब सादर नमन कर रहे हैं और देशवासियों के इस दुख्म के साथ जुड़ रहे हैं खुद प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी जो पालम एरपोर्ट पहुंचे हैं इस वक्त हमारे इन देश के वीर सबूतों को शधानजली अरपित करने के लिए देश के लिए एक अपूर नियक्षती है ये जब हमारे देश के प्रथम चीफ आफ डिफेंस स्टाफ उनकी इस तरहां असामयक मृत्य हुई और प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त पुषपानजली के जरिये इन वीर सबूतों को शधानजली अरपित करते हुए प्रधार मंत्री के साथ रक्षा मंत्री राजनात सिंग और ये श्रधान्जली प्रधानमंत्री की ओर से नहीं बलकि पूरे देश की ओर से प्रधानमंत्री अपने इन वीरसपूतों को देश के इन बलिदानियों को अरपित कर रहे हैं इन शूर्वीरों को विनम्र श्रधान्जली दे रहा है देश, प्रधारमंती नरेंद्र मोदी देशवासियों की ओर से इन राश्ट्रनायक बलिदानियों को विनम्र श्रधान्जली दे रहे हैं. चीफ ओफ डिफेंस स्टाफ श्रिप बिपन रावत और उनकी पत्नी सहित सेन अधिकारियों का निधन, अत्यांत दुखत और राश्ट्र के लिए अपूर्णियक शती है. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जनरल बिपन रावत को पुषपांजली अर्पित करते हुए, शधांजली अर्पित करते हुए, और अब उनकी पत्नी मधुलिका रावतची को भी पुषप अर्पित करते हुए, शधांजली देते हुए. और अब ब्रिगेजर एलेस लिदर को भी शधान्जली देते हुए प्रधान मंत्री इस दुरघटा में CDS के साथ अन्य बारा लोग हैं जो शहीद हुए हैं इन में जनरल विपिन रावत उनके पतनी के अलावा ब्रिगेजर एलेस लिदर लेफ्निन कर्ネल हरचिंदर सिंग, विंक मांदर P.S. चेउहान, स्कॉडन लीडर केश सिंग, नएक उचिएवक सिंग, नाएक जितेंड्र कुमार, लांस नायक विवेक कुमार, लांस नायक साई तेजा, जुनियर वारंट ओफिसर दास, जुनियर वारंट ओफिसर एप्रदीप और हवलदार सत्पाल इन सभी को विधान मंत्री नरेंद्र मोदी पूरे देश की ओर से विनम्र श्रधान्चली दे रहे हैं ये शूरवीर हैं, ये वीर सपूत हैं, जिनोंने देश भक्ति का जजबा अपने जीवन में प्रकट किया जिनोंने इस जजबे को जिया और इसी जजबे के लिए कुर्बान हो गए देश के लिए अपनी जान बलिदान कर दी, और आज तिरंगे में लिप्टा इनका पार्थिव शरीर देशवासियों के आँखों में अशुत उला रहा है, लेकिन साथ ही ये संदेश आत्मसाथ करने का भी अहवान कर रहा है कि देश भक्ती के लिए जियो, देश के लिए जियो, देश भक्ती के जजबे के साथ जियो और इसी संदेश को आज हम सब के लिए जरूरी है आत्मसाथ करना तभी देश के प्रधान सेवक, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी, देशवासियों के ओर से इन सभी को नमन कर रहे हैं, शधान्जली अर्पेत कर रहे हैं। देश के लिए एक भावुक्षन है जब एक साथ अपने इतने वीरसपूतों को देश ने खोया। ऐसे में इनके परिवारचन, इनके परिजनों के साथ उनका दुख साचा करते हुए प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी। यह ऐसे क्षर हैं, यह ऐसे पल हैं जब दिल में बहुत एहसास उमरते हैं, बहुत से विचार उभरते हैं, लेकिन मौन शब्द बड़े संदेश देते हैं। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, इस वक्त इनी परिजनों के प्रती, देशवासियों की कृतग्यता प्रदर्शित करते हुए, देश के लिए इन वीरसबुतों का बलिदान, इन परिवारजन का भी बलिदान बहुत बड़ा है। इन्होंने अपने परिवार के जन को खोया, लेकिन इन सबकी आँखों में नमी के साथ एक गौरव भी है, एक गर्व का एहसास भी है। और इन सबके प्रती आज देश की ओर से कृतग्यता अर्पित कर रहे हैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी। आज एक अफसर जब पुरा देश इन्हें सलाम कर रहा है, एक अफसर जब इन वीर बलिदानियों को पुरा देश इनके प्रती कृतग्यता महसूस कर रहा है, पुरा देश इनके बलिदान को समझते हुए इनसे देश भक्ति का सबक सीख रहा है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी संपून देश की ओर से इन्हें शद्धानचले अर्पित की है इनके परिवारजन के प्रतिक्र तग्यता अर्पित की है क्योंकि इनका बलिदान देश के लिए गया है ये देश भक्ति का जो सबक सबको सिखा रहे हैं आज हमें उसे आत्म साथ करना चाहिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ रक्षा मंत्री राजनात सेंग तीनों सेनाओं के प्रमुख जिन्होंने देशवासियों की ओर से अपने इन शूर वीरों को शधान चली अरपित की है पालम एरपोर्ट से ये सीधे द्रिश्य आप देख रहे हैं शुधान चली अरपित कर प्रधान मंत्री प्रस्थान कर रहे हैं पालम एरपोर्ट से